नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है तेईस फरवरी, दिन शुक्रवार। खबरों के उभरने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। लोकसभा चुनाव को लेकर बिहार की सीमा पर check post का निर्माण, नियमों का उल्लंघन करने वाले अफसरों पर होगी कार्रवाई। बिहार डीएलएड परीक्षा का Dummy admit card जारी। बिहार के कई जिलों में हल्की बारिश का अलर्ट। जमाबंदी अपने नाम पर होने पर ही बेच सकेंगे जमीन। इंटरनेट की दुनिया में भारत ने हासिल किया नया मुकाम। आज से शुरू होगा इंडिया बनाम इंग्लैंड का चौथा टेस्ट मैच। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Central Railway बैंक ने बारहवीं पास युवाओं के लिए निकाली भर्ती। तकनीशियन, हेल्पर, क्लर्क, चपरासी समेत कई पदों पर Central Railway द्वारा भर्ती निकाली गई है। ये भर्ती कुल 622 रिक्त पदों पर निकाली गई है। आवेदन करने की अंतिम तारीख उनतीस फरवरी 2024 है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक website C R dot Indian railways dot G O V dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इस आवेदन के लिए जरूरी है कि उम्मीदवारों ने बारहवीं पास किया हो या स्नातक की डिग्री हासिल की हो। इसके लिए उम्मीदवारों की अधिकतम आयु सीमा चौबीस वर्ष निर्धारित की गई है। हालांकि आरक्षित उम्मीदवारों को इसमें छूट दिए जाएंगे। उम्मीदवारों का चयन इंटरव्यू के माध्यम से होगा। चयनित उम्मीदवारों को उन्नीस हजार रुपए से लेकर उनतीस हजार दो सौ रुपए दिए जाएंगे। भर्ती से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप इसका अधिसूचना और आधिकारिक वेबसाइट को देख सकते हैं। Bihar Board की JEE-NEET की मुफ्त कोचिंग में पढ़ाएंगे सरकारी शिक्षक। Bihar Board की JEE-NEET की मुफ्त कोचिंग में सरकारी शिक्षक पढ़ाएंगे। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने इसके लिए उनतीस फरवरी तक का समय दिया है। इंजीनियरिंग और मेडिकल की तैयारी के लिए फिजिक्स, गणित, केमिस्ट्री और जीव विज्ञान के शिक्षकों को आवेदन करने के लिए कहा गया है। शिक्षक ने अगर किसी कोचिंग में एक साल पढ़ाया है वही इस मुफ्त कोचिंग में पढ़ाएंगे। इसके लिए website coaching dot Bihar board online dot com slash teacher form slash teacher form पर आवेदन करना होगा। मालूम हो कि राज्य के नौ जिलों में बोर्ड की मुफ्त कोचिंग चलेगी। साल 2024 में मैट्रिक परीक्षा में सफल परीक्षार्थियों को जेई और मेडिकल की मुफ्त कोचिंग करवाई जाएगी। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे munger के खड़गपुर झील के बारे में। munger में ये झील पहाड़ियों के बीच में देखने को मिलती है। ये पिकनिक स्पॉट के लिहाज से सबसे बढ़िया स्थान है। ये झील आपको जिला मुख्यालय से सैंतीस किलोमीटर दूर स्थित हवेली खड़गपुर में देखने को मिल जाएगी। इसका निर्माण दरभंगा महाराज द्वारा वर्ष अठारह सौ छिहत्तर में करवाया गया था ताकि किसानों के खेतों में पटवन की सुविधा आसानी से मुहैया करवाई जा सके। यहाँ आपको आपके मनोरंजन के लिए बोटिंग जैसे कई मनोरंजन के साधन मिल जाएंगे। पहाड़ी से मनोरम वादियां देखना पहाड़ी से मनोरम वादियां देखते बनती हैं। पहाड़ों में जब आप प्रकृति की गोद में खेलती झील को देखेंगे तो बड़े ही प्रिय दिखाई देते हैं ये। कई लोग यहाँ कई अवसरों पर घूमने आते हैं। यदि आपको भी प्रकृति की इन खूबसूरती को देखना है तो यहाँ आ सकते हैं।
लोकसभा चुनाव को लेकर बिहार की सीमा पर check post का निर्माण। आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर पुलिस अलर्ट मोड पर है। चुनाव की तैयारी में डीएम व एसपी समेत अन्य पदाधिकारी और एजेंसियां एक साथ जुटेंगी। बिहार के उन्नीस जिले पश्चिम बंगाल, झारखंड और यूपी की सीमाओं पर जुड़े हुए हैं। वहीं सात जिले ऐसे हैं जो नेपाल के बॉर्डर से लगते हैं। ऐसे में check post का निर्माण हुआ है। एक सौ चौरानवे एसएसबी check post बनाए गए हैं। नेपाल से आने वाले व्यक्तियों पर कड़ी नजर रखी जाएगी। संदिग्ध सामग्रियों की बॉर्डर पर जांच होगी। भारत और नेपाल की सीमा पर चौकसी बढ़ चुकी है और पुलिस कई इलाकों में फ्लैग मार्च कर रही है। जमीन की जमाबंदी को Aadhaar से लिंक करने का काम जल्द होगा पूरा। बिहार विधानसभा में राज्य में जमीनों की जमाबंदी को Aadhaar से लिंक करने का मामला उठाया गया। भाजपा विधायक अरुण शंकर प्रसाद ने अपनी सरकार से सवाल किया कि ये काम कब तक पूरा हो जाएगा। बिहार में चार करोड़ आठ लाख की कुल जमाबंदी है, जबकि चौरासी लाख छत्तीस हजार चार सौ इकतीस जमाबंदी को Aadhaar से लिंक किया जा सका है। बीजेपी विधायक के सवाल पर बिहार के सरकार के डिप्टी सीएम विजय कुमार सिन्हा ने जवाब दिया है। उन्होंने कहा है कि काल और परिस्थितियों के कारण ये काम रुक गया था, लेकिन अब जमाबंदी को Aadhaar से जोड़ने की प्रक्रिया पूरी की जाएगी। इस काम को साल 2024 तक पूरा कर लिया जाएगा। इस काम को नई तकनीक से पूरा किया जाएगा। इसके बाद सभी को भूमाफिया से मुक्ति मिलेगी। नियमों का उल्लंघन करने वाले अफसरों पर होगी कार्रवाई। शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने कहा है कि नियमों का उल्लंघन करने वाले अफसरों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। सदन के सदस्यों से शिक्षा मंत्री ने कहा है कि नियमों का उल्लंघन कर यदि कोई अफसर सरकारी आदेश जारी करता है तो गड़बड़ी की जानकारी दी जाए। इसके बाद इस मामले की जांच पर कार्रवाई की जाएगी। अधिकारी कितने भी उच्च पद पर हो, उन्हें सरकारी या किसी नियम के उल्लंघन की छूट नहीं है। बिहार सरकार के शिक्षा मंत्री ने कहा कि कुछ लोग संघ बनाकर सक्रिय हैं और मीडिया में गलत जवाब देते हैं। ऐसे लोग शैक्षणिक माहौल को खराब करते हैं। इसमें सुधार के लिए कार्रवाई की जाती है। बिहार डीएलएड परीक्षा का Dummy admit card जारी। बिहार डीएलएड प्रवेश परीक्षा का Dummy admit card जारी हो गया है। इसे डीएलएड की आधिकारिक वेबसाइट DElEd Bihar dot in पर जाकर डाउनलोड किया जा सकता है। वहीं इसे डाउनलोड करने के बाद त्रुटि में सुधार करना संभव है। आवेदन फॉर्म में संशोधन के लिए इसे जारी किया गया है। डीएलएड की प्रवेश परीक्षा 2024 के फॉर्म में संशोधन के लिए लिंक को ओपन कर दिया गया है। फिलहाल बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने उन परीक्षार्थियों के लिए Dummy admit card upload किया है जिन्होंने अपना परीक्षा शुल्क जमा कर दिया था, साथ ही अपने आवेदन फॉर्म को ठीक से जमा किया था। आपको बता दें कि 26 फरवरी तक परीक्षार्थी इस डमी कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद इसमें सुधार करवाना भी संभव है। 26 फरवरी के बाद admit card में सुधार नहीं होगा। बिहार में महिला प्रो कबड्डी लीग का होगा आयोजन। बिहार में महिला प्रो कबड्डी लीग का आयोजन होने जा रहा है। तेईस और चौबीस फरवरी को इसके लिए चयन की प्रक्रिया आयोजित की गई है। patna के पाटलिपुत्र स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में टीम का गठन किया जाएगा। कबड्डी खेलने वाली महिलाएं ट्रायल में भाग ले सकती हैं। बिहार राज्य खेल प्राधिकरण के महानिदेशक रविंद्र शंकरन ने बताया है कि अप्रैल महीने में पहले या दूसरे सप्ताह में इसकी शुरुआत होगी। प्रो कबड्डी लीग में छह टीमें हिस्सा लेंगी। अच्छे टीम के चयन के बाद अलग अलग नामांकन होंगे।
उन्हें अलग अलग जर्सी भी दी जाएंगी। इस लीग के दौरान बिहार टीम का गठन करने का भी प्रयास किया जाएगा। साथ ही उन्हें आगे अच्छा प्रदर्शन करने के लिए ट्रेनिंग भी दिया जाएगा। किसानों को जल्द मिलेगी पीएम सम्मान निधि योजना की सोलहवीं किस्त। पीएम किसान सम्मान निधि योजना की सोलहवीं किस्त जल्द ही करोड़ों किसानों को खात, के खाते में जाएंगी। इसी महीने के अंत में केंद्र सरकार इसकी राशि जारी करेगी। बताया जा रहा है कि 28 फरवरी 2024 को ये राशि जारी की जाएगी। इसके पहले 15 नवंबर को पंद्रहवीं किस्त की राशि किसानों के खाते में भेजी गई थी। आठ करोड़ से अधिक किसानों ने इस योजना का लाभ उठाया था। सरकार ने 18 करोड़ की राशि जारी की थी। वहीं अब 28 फरवरी को सोलहवीं किस्त जारी की जाएगी। इसमें लाभार्थी को सहायता के लिए हर साल छह हजार रुपए तीन किस्तों में दिए जाते हैं। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे राम सरन शर्मा के बारे में। इनका जन्म 26 नवंबर वर्ष 1919 में बिहार में हुआ था। ये एक भारतीय इतिहासकार और इंडोलॉजिस्ट थे। साथ ही प्राचीन और प्रारंभिक मध्यकालीन भारत के इतिहास के विशेषज्ञ भी रह चुके हैं। इन्होंने अपने क्षेत्र में कई सराहनीय कार्य किए। ये भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद के संस्थापक, अध्यक्ष और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति के इतिहासकार के रूप में प्रसिद्ध हुए। इनके सराहनीय कार्य के लिए कई पुरस्कारों से इन्हें सम्मानित भी किया गया है, जिनमें विश्वनाथ काशीनाथ राजवाड़े पुरस्कार, एच के बार पुजारी पुरस्कार आदि शामिल है। इनके प्रमुख कार्यों में प्राचीन भारत में राजनीतिक विचारों और संस्थाओं के पहलू, भारत का प्राचीन अतीत, आर्यों की तलाश, भारतीय सामंतवाद आदि शामिल है। सहकारिता मंत्री ने धान की खरीद में गड़बड़ी पर जांच की कही बात। धान की खरीद में गड़बड़ी को लेकर सहकारिता मंत्री डॉक्टर प्रेम कुमार का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि धान की अधिप्राप्ति में गड़बड़ी की जांच करवाई जाएगी। साथ ही इस दौरान उन्होंने सवाल खड़े करते हुए कहा कि धान की खरीद कम हुई तो कौन सत्ता में थे। हमने सहरसा में धान अधिप्राप्ति में गड़बड़ी करने वालों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। इस दौरान उन्होंने बताया कि राज्य सरकार ने विभिन्न विभागों की जांच के निर्देश भी दिए हैं। उन्होंने कहा कि राज्य के गरीब और वंचित लोगों को विकास कार्यों से सहकारिता के माध्यम से जोड़ने का काम हो रहा है। किसानों की आय में बढ़ोतरी हुई है। राज्य में कृषि के विकास को तीन कृषि रोड मैप के माध्यम से प्रमुखता मिली है। बिहार के 35 जिलों में मई में होगी नीट की परीक्षा। बिहार के 35 जिलों में नीट यूजी की परीक्षा 5 मई को आयोजित की जाएगी। मेडिकल कॉलेजों में नामांकन के लिए नीट 2024 के आवेदन की प्रक्रिया जारी है। इच्छुक छात्र और छात्राएं website exams dot N T A dot A C dot in slash NEET पर आवेदन कर सकते हैं। परीक्षा के लिए जिलों की भी घोषणा कर दी गई है। patna, अररिया, अरवल, भोजपुर, बांका, बेगूसराय, दरभंगा, गोपालगंज, khagaria, vaishali, मधुबनी, nalanda सहित पैंतीस जिलों में एग्जाम सेंटर बनाए जाएंगे। परीक्षार्थी 9 मार्च तक आवेदन कर सकते हैं। तीन घंटे बीस मिनट की परीक्षा होगी। ये दोपहर के दो बजे से लेकर शाम के पांच बजकर बीस मिनट तक के लिए आयोजित की जाएगी। जानकारी के अनुसार एक अभ्यर्थी केवल एक ही आवेदन करेंगे। छात्रों को आवेदन करने के दौरान अपने माता पिता का मोबाइल नंबर डालना होगा।
जमाबंदी अपने नाम पर होने पर ही बेच सकेंगे जमीन। बिहार में जमीन को बेचने के लिए यह जरूरी होगा कि बंटवारा कानून के मुताबिक की जाए। जमाबंदी अपने नाम पर होना चाहिए, जिसके नाम पर जमाबंदी होगी वही जमीन को बेच सकेंगे। इसके लिए सरकार ने सभी निबंधन और अवर निबंधन कार्यालयों को पत्र भेज दिया है। इसके बाद अनुमान लगाया जा रहा है कि जमीन विवाद से जुड़े मामलों में कमी आएगी। जानकारी के अनुसार अब जमीन की रजिस्ट्री करने के दौरान ही जमाबंदी का प्रमाण भी सौंपना होगा। बताया जाता है कि कई ऐसे मामले सामने आए थे, इनमें पिता दादा के नाम पर दर्ज जमाबंदी की जमीन में अपना हिस्सा बताकर उसे ही बेच दिया गया। इसके बाद ये मारपीट या गंभीर अपराध की वजह भी बना। वहीं अब जमाबंदी नियमावली लागू होने के बाद जमीन के विवादों में कमी आएगी। सुशांत सिंह राजपूत को लेकर उनकी बहन ने किया हैरान कर देने वाला दावा। एक्टर सुशांत सिंह राजपूत की निधन को चार साल हो चुके हैं। इसके बाद उनकी बहन ने उनकी आत्मा से बातचीत करने का दावा किया है। उन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक इंटरव्यू शेयर किया है। इसमें उन्होंने कहा है कि वे अपने भाई की आत्मा से बातचीत करती हैं। वे बताती हैं कि वे अपने भाई की आवाज को सुन सकती हैं। सुशांत की बहन का दावा है कि उनके कार में अपने आप उनके भाई के गाने भी चलने लगते हैं। श्रेया कहती है कि वे मेडिटेशन करती हैं और धार्मिक स्थलों पर भी जाया करती हैं। इस दौरान वे अपने भाई को महसूस करती हैं। बिहार के कई जिलों में हल्की बारिश का अलर्ट। पहाड़ों पर सक्रिय विक्षोभ के कारण बर्फबारी होने का असर बिहार में भी देखने को मिल रहा है। बीते दो दिनों से प्रदेश के कई जगहों पर बारिश देखने को मिली। बारिश खत्म होते ही तापमान में गिरावट देखने को मिली। साथ ही प्रदेश के कई जगहों पर कोहरा भी छाया रहा। आज प्रदेश के दक्षिण पूर्व बिहार में आज प्रदेश के दक्षिण पूर्व बिहार में जिनमें भागलपुर, बांका, जमुई, munger, khagaria जैसे जिले शामिल हैं, वहां एक या दो स्थानों पर हल्की बारिश होने की संभावना जताई गई है। प्रदेश में अधिकतर जगहों पर मौसम शुष्क रहेगा। प्रदेश का अधिकतम तापमान 26 से 28 डिग्री और न्यूनतम तापमान 12 से 14 डिग्री रहने की संभावना है। अयोध्या के किसानों को मिथिला के विज्ञानी देंगे खेती की ट्रेनिंग। बिहार के मिथिला क्षेत्र के विज्ञानी राम अयोध्या और उसके आसपास के क्षेत्रों में किसानों को ट्रेनिंग देंगे। मालूम हो कि बिहार के मखाने देश के साथ साथ विदेशों में भी पहचाने जाते हैं। ऐसे में इसका प्रशिक्षण अब उत्तर प्रदेश में भी दिया जाएगा। दरभंगा के राष्ट्रीय मखाना अनुसंधान केंद्र से मखाना का बीज मंगवाकर अयोध्या स्थित आचार्य नरेंद्र देव कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय में ट्रेनिंग दिया गया है। इसका अच्छा असर देखने को मिला था। पूर्वी उत्तर प्रदेश के जलीय क्षेत्रों में मखाना की खेती करने की तैयारी की जा रही है। आपको बता दें कि यूपी के कृषि मंत्री को मखाना की खेती पसंद आई थी। फिलहाल प्रशिक्षण देने की तैयारी की जा रही है। पटना विश्वविद्यालय ने नैक मूल्यांकन के लिए तैयारी की तेज। पटना विश्वविद्यालय ने नैक मूल्यांकन के लिए तैयारी तेज कर दी है। यहाँ मूल्यांकन के आवश्यक मानक को लेकर काम जारी है। फिलहाल मूल्यांकन की तिथि निर्धारित नहीं है। क्लासरूम की पढ़ाई के साथ साथ छात्र और छात्राओं की मानसिक व शारीरिक शिक्षा पर भी ध्यान दिया जा रहा है। कॉलेजों में शिक्षकों के साथ साथ विद्यार्थियों की भी सूची तैयार की जा रही है। खेलकूद के साथ ही अलग अलग गतिविधियों की रिपोर्ट तैयार की जा रही। नैक मूल्यांकन के लिए जरूरी काम विद्यालय विश्वविद्यालयों में ही हो रहे हैं। पर्यावरण सुरक्षा और वेस्ट मैनेजमेंट की चीजों पर ध्यान दिया जा रहा है।
लोकसभा चुनाव में गड़बड़ी होने पर ऐप के माध्यम से शिकायत संभव। लोकसभा चुनाव में गड़बड़ी होने पर ऐप के माध्यम से शिकायत कर सकते हैं। आपको बता दें कि निष्पक्ष और पारदर्शिता के साथ चुनाव हो सके, इसके लिए आयोग ने कड़ी तैयारी की है। निर्वाचन आयोग के ऐप के माध्यम से वोटर और प्रत्याशी अपनी शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। वहीं चुनाव के दौरान बूथ पर भी गड़बड़ी होने पर इसकी शिकायत की जा सकती है। इस पर निर्धारित इस पर निर्धारित समय के अंदर ही कार्रवाई होगी। सी विजिल ऐप से बूथ पार्टी या उम्मीदवार की शिकायत की जा सकती है। इस पर फोटो या टेक्स्ट के माध्यम से शिकायत किया जा सकता है। इसके बाद ऐप खुद लोकेशन का पता कर लेता है और नजदीकी मजिस्ट्रेट को 100 मिनट के अंदर भेजा जाएगा। तेजस्वी यादव ने नीतीश कुमार के महागठबंधन से अलग होने का बताया कारण। बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव जन विश्वास यात्रा के तहत सिवान के तरवा मैदान में पहुंचे। यहां उन्होंने बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जमकर निशाना साधा। साथ ही कहा कि हमारे विपक्ष में रहने के दौरान सीएम नीतीश कुमार हमारे पास आए थे। उन्होंने हाथ जोड़ते हुए कहा था कि बीजेपी उनकी पार्टी को तोड़ना चाहती है। इसके बाद आरजेडी ने सीएम की बात को स्वीकार कर लिया, लेकिन सत्रह महीने के राजद के काम को देखकर सीएम नीतीश कुमार डर गए। इस वजह से उन्होंने पलटी मार दी। तेजस्वी यादव ने एक बार फिर से कहा है कि राजद MY समीकरण की पार्टी होने के साथ साथ ये बाप की भी पार्टी है, इसलिए सभी लोगों को मिलकर काम करना होगा। नेता प्रतिपक्ष ने लोगों से वोट की अपील करते हुए कहा कि तीन लाख लोगों को patna पहुंचाएं और बहुमत दीजिए, साथ ही चुनाव में भाजपा को हराने का काम कीजिए। गिरिराज सिंह का बयान, नीतीश कुमार ने तेजस्वी को दिया राजनीतिक जीवन। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने तेजस्वी यादव को राजनीतिक जीवन दिया है। केंद्रीय मंत्री ने कहा है कि राजद के लोग प्रवास में चले गए थे, उन्हें नीतीश कुमार के नाम का लॉकेट पहनना चाहिए, इन्हें नीतीश कुमार को गाली नहीं देनी चाहिए। गिरिराज सिंह ने बताया कि आरजेडी केवल जातिवाद के कारण सत्ता में आई थी, इसके बाद में परिवारवाद आ गया, इसमें लालू यादव उलझे हुए थे। इसके बाद बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव भी इसमें उलझे हुए थे। एक सदन का नेता बेटा है और सदन का नेता उनकी मां है, उन्हें पूरी पार्टी में कोई दूसरा नहीं मिला क्या? आज से शुरू होगा इंडिया बनाम इंग्लैंड का चौथा टेस्ट मैच। भारत और इंग्लैंड के बीच पांच मैचों की टेस्ट सीरीज का चौथा मुकाबला आज से शुरू हो जाएगा। इस सीरीज में इंडिया दो एक से आगे चल रहा है। भारत की टीम ने अपनी तैयारी पूरी कर ली है। ये सीरीज इंडियन टीम अपने नाम करना चाहेगी। आपको बता दें कि चौथा test match JSC international stadium complex Ranchi में होगा। रोहित शर्मा टीम के कप्तान है और यशस्वी जायसवाल, शुभमन गिल, रजत पाटीदार, सरफराज खान, रविंद्र जडेजा, ध्रुव जुरेल, रविंद्र अश्विन, कुलदीप यादव, मुकेश कुमार या अक्षर पटेल और मोहम्मद सिराज टीम का हिस्सा है। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण संगठन ने विश्व मानक की स्थापना की थी। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ बावन में कर्मचारी भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम पारित हुए थे। आज के दिन वर्ष उन्नीस में अभिनेत्री मधुबाला ने दुनिया को अलविदा कह दिया था। आज के दिन वर्ष 2005 में अफगानिस्तान के राष्ट्रपति हामिद करजई तीन दिवसीय यात्रा पर भारत पहुंचे थे। आज के दिन वर्ष 2009 में भारतीय तीरंदाज बैंकॉक में एशियाई ग्रां प्री तीरंदाजी चैंपियनशिप में टीम स्पर्धा में तीन रजत पदक जीते थे। आज के दिन वर्ष 1913 में भारत के प्रसिद्ध जादूगर पीसी सरकार का जन्म हुआ था। आज के वायरल खबर में हम बात करेंगे नौकरी देने का दावा करने वाली फर्जी वेबसाइट के बारे में। अभी हाल में ही ऐसे वेबसाइट की जानकारी सामने आई है जो लोगों को नौकरी देने का दावा कर रही। दरअसल राष्ट्रीय विकास योजना डॉट ओ आर जी नाम की ये वेबसाइट कई पदों पर आम लोगों को नौकरी देने का दावा कर रही है। साथ ही आवेदन शुल्क के रूप में सोलह सौ पचहत्तर रुपये मांग रही। लेकिन आपको बता दें कि वेबसाइट पूरी तरह से फर्जी है। यदि आप नौकरी के चक्कर में आकर आवेदन करते हैं और पैसे भी जमा कर देते हैं तो आपको वित्तीय नुकसान हो सकता है। पीआईबी फैक्ट चेक ने भी इस खबर को शेयर किया है। यहाँ इस खबर को पूरी तरह से फर्जी बताया गया है और पीआईबी ने कहा है कि भारत सरकार के एग्रीकल्चर और फार्मर वेलफेयर की तरफ से इस तरह के वेबसाइट को संचालित नहीं किया जा रहा, इसलिए इस तरह के फर्जी वेबसाइट पर विश्वास ना करें। इंटरनेट की दुनिया में भारत ने हासिल किया नया मुकाम। आज के समय में इंटरनेट दुनिया के हर एक कोने में पहुंच चुका है। इंटरटेनमेंट की मौजूदगी में हमारे कई काम पहले से काफी आसान हो गए। इसी कड़ी में क्या आपको पता है कि इंटरनेट के मामले में दुनिया में भारत भी काफी आगे आ चुका है। दरअसल ओखला की एक रिपोर्ट के मुताबिक सबसे तेज इंटरनेट वाले देशों की लिस्ट में भारत भी अपनी जगह बना चुका है। ओखला के रिपोर्ट के मुताबिक सबसे तेज इंटरनेट वाले देशों की लिस्ट में भारत अठारहवें स्थान पर है, जहां निन्यानवे जहां निन्यानवे दशमलव शून्य तीन M B P S downloading speed है। आपको बता दें कि ओखला की आई ये रिपोर्ट जनवरी 2024 के मुताबिक है। इससे पहले साल 2023 दिसंबर में भारत इक्कीसवें स्थान पर था। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने भारत को लेकर की भविष्यवाणी। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने भारत को लेकर की भविष्यवाणी की है। फोरम के अध्यक्ष बोर्गे ब्रेंडे ने कहा है कि आने वाले समय में भारत 10 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था वाला देश बनेगा। भारतीय अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाने की उम्मीद जताई गई है। समाचार एजेंसी पीटीआई को दिए गए इंटरव्यू में बोर्गे ब्रेंडे ने कहा है कि भारत की अर्थव्यवस्था तेजी से आगे की ओर बढ़ रही है। भारत को लेकर अन्य देशों में काफी अधिक दिलचस्पी है, ये आगे भी जारी रहेगा। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के अध्यक्ष ने पीएम नरेंद्र मोदी का दावोस में स्वागत किया है। साथ ही कहा है कि भारत उम्मीद से भरा हुआ है, ये देश कई सुधारों से होकर गुजरा है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, किस तिथि को मणिपुर, मेघालय और त्रिपुरा का स्थापना दिवस मनाया गया है? ऑप्शन ए है अठारह फरवरी, ऑप्शन बी है उन्नीस फरवरी, ऑप्शन सी है बीस फरवरी, ऑप्शन डी है इक्कीस फरवरी।
इसका सही उत्तर है इक्कीस फरवरी। किस प्रख्यात लेखक और कांग्रेस नेता को फ्रांस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान सेवेलियर डे ला लीजन ही होनूर से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन ए है जयराम रमेश को, ऑप्शन बी है शशि थरूर को, ऑप्शन सी है आचार्य प्रमोद कृष्णम को, ऑप्शन डी है राहुल गांधी को। इसका सही उत्तर है शशि थरूर को। कहां पर भारतीय आवास परियोजना के अंतर्गत तेरह सौ घरों के निर्माण का औपचारिक शुभारंभ हुआ है? ऑप्शन ए है बांग्लादेश में, ऑप्शन बी है श्रीलंका में, ऑप्शन सी है साउथ अफ्रीका में, ऑप्शन डी है मालदीव्स में। इसका सही उत्तर है श्रीलंका में। संपूर्ण क्रांति की शुरुआत निम्न में से कहाँ हुई थी? ऑप्शन ए है भागलपुर, ऑप्शन बी है कानपुर, ऑप्शन सी है patna, ऑप्शन डी है गया। इसका सही उत्तर है patna. बिहार में उर्दू को दूसरी राजभाषा का दर्जा कब दिया गया? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ अस्सी, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ पचासी, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ नवासी, ऑप्शन डी है उन्नीस सौ बिरानवे। इसका सही उत्तर है उन्नीस सौ अस्सी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था, जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, रंजीत मिश्रा, विकास दास, पंचम वर्मा, मंटू कुमार, नौसाद रजा, ब्रजेश कुमार भगत, सुधा कुमारी पांडे, रामनवमी मांझी, गोरर शर्मा, गौरी कुमारी, मोतीलाल कुशवाहा, सदुल्ला पालवी, विद्यासागर, सुमित कुमार, सुमित शर्मा, सत्यजीत रॉय, छोटू राजा, रवि कुमार, राम बिट्टू कुमार, जसपाल कुमार, विकास कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में बारिश हुई है या नहीं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।